आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो Solution पाओ डाउनलोड नाओ Represent 1 प्लस रूट 9.5 on the number line तो हमें क्या बोला है कि हमें 1 प्लस रूट of 9.5 जो है वो number line देशो करना है सबसे पहले एक straight line यहाँ पे draw कर लो हमने यहाँ पे एक line consider कर लिए दिखो यह मेरी line है अब क्या करना है इस line पे सबुझे मेरी x-axis है यह line जो है मेरी that will be your x-axis एक line हमने consider कर लिए अब इस line पे आपको कितना लेना है 9.5 cm है कितना लेना है 9.5 तो हमने scale रख दियो और 9.5 कहाँ पे यहाँ पे देखो 9.5 हमारा तो 9.5 पे मैंने mark कर लिया अब इसे नाम देदेंगे हम A, B जिसमें हमारा A, B का distance कितना है 9.5 cm यहां लिख देती हूँ मैं convenience के लिए A, B कितना consider कि हमने 9.5 cm अब A to B हो गया now consider एक point आपको B2C लेना है point B2C लेना है जिसका distance कितना रहना चाहिए उसका length range है 1 unit तो 1 unit मतलब आप कितना भी ले सकते हो मैं यहाँ पे 2 cm कर लेते हूँ कि मेरा B2C जो रहेगा वो 1 unit है it means they are 2 cm तो यहाँ पे मैंने B पे रखा 2 cm में mark किया this is my point C and distance of B2C will be 1 unit अब क्या करना है you have to draw perpendicular from A to C A to C पे perpendicular draw करना है A to C में perpendicular क्या करना है हमें draw करना है और उससे आपको क्या मिल जाएगा median मिल जाएगा उस median को हम name देंगे that will be your तो अभी हमें पता है कैसे हम median draw करते है try your compass compass ले लो उसमें more than half ले लो AC का more than half ले लिया हमने एक आर्क उपर ड्रॉ कर लो वैसे आप नीचे भी ड्रॉ कर लो से में यहाँ पे नीचे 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 ड्रॉ करें अभी हम पर पर परपेंडिकलर ड्रॉ करने मुझे सेंटर के लिए तो यहां पर मैंने एक आर्क ड्रॉ किया और उसे क्या कर लिया है intersect करने का try किया है A to C का मैं परपेंडिकलर ड्रॉ करें तो देखो मुझे यह point मिल गया अब सीधा उसे लाइन पर परपेंडिकलर ड्रॉ को लो देखो कहां पर आ रहा है यह हो गया यह क्या मिल गया मुझे now this is my O, O will be the center अब O को center consider कर यह और O to C का major ले लो O को consider करके O to C का आप measurement ले लो और क्या करो यहां पर एक semi circle ड्रॉ कर लो यहां रखा मैंने O के उपर और यहां पर मैं semi circle ड्रॉ करें ओके देखो यह semi circle हो गया अब क्या करना है सेम बी पे आप रखो बी पे एक छोटा सा semi circle ड्रॉ कर लो और हमें क्या करना है बी का बी का हमें ड्रॉ करना है perpendicular जो हमारे semi circle को touch करेगा यहां पर बी पे एक semi circle ड्रॉ कर लिया इस point पर रख दो यहां एक arc ड्रॉ करो इस पर रखो यहां पर एक arc ड्रॉ करो दो points मिल गए अब क्या करना है आपको perpendicular तो पता है कैसे करना है bisect कर लो इस पर रखके यहां रखो और इसे भी bisect कर लो मिल गया point अब कहां तक लहीं लेनी जहां तक आपका यह बड़े वाले semi circle यह बड़ा semi circle उसे touch नहीं हो रहा देखो अब मैंने क्या किया B को center consider करके यहां पर एक perpendicular draw किया है और इस point को हम बोलनेंगे that is a by point D तो बेटे B2D मुशे मिल गया अब क्या करना है B2D का major आपको compass मे लेना है B2D का major compass मे ले लो that will be nothing but your radius और यहां पर एक r कर ट्रॉ कर लो यहां पर r कर ट्रॉ कर लिया यह आपके line पर जहां पर touch हो रहा है समझो हमने बोल रहा है this is my point E तो B2E जो मिला है आपको that is B2E it is nothing but value of root of 9.5 तो B2E जो आपको मिल रहा है यहां पर total it is root of 9.5 ओके यह देखो B2E जो है root of 9.5 मिलके आपको B2D जो यह value मिल रही है आपको यह है ना radius that is root of 9.5 तो हमने r के draw कर लिया वो line पर कहां पर आ रही है at a point E आ रही है तो this is root of 9.5 but our question is to draw 1 plus root of 9.5 तब क्या करना है E से लेके हम 1 cm आगे क्या करेंगे mark करेंगे तो यह मैंने E पर रखा यह line को और extend कर देती हूं देखो E पर रखा 1 cm कहां दिख रहा है यहां पर तो हम बोल देंगे suppose this is my point P ओके this is my point P तो यह कितना हो गया 1 unit हो गया देखो E 2 P मैंने 1 cm ले लिए अभी not a unit sorry तो अब को क्या बोला था तो draw root of 1 plus root of 9.5 sorry to draw 1 plus root of 9.5 तो हमें कैसे मिल रहा है 1 plus root of 9.5 तो हमें मिल रहा है if we add 1 कहां पर मिल रहा है E 2 P so add E plus P plus root of 9.5 कहा है B to E B to E so if we add E P plus B E we will get 1 plus root of 9.5 and this is your required solution Classics to 12 सलेके meet IIT जही means और advance के लेवल तक 10 मिलियन से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलोड के डाउटने टाप या वाथ्साप कीचे अपने डाउट आच चार्सो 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 पर